शाइन परिवार के आप सभी कस्टमर, सभी एसोसिएट, आप सभी को Rashid Naseem, chairman Shine group का प्यार भरा नमस्कार। साथियों, पिछले चार से पांच दिनों तक मेरी व्यस्तताएं शाइन परिवार की साइटों पर, वहां होने वाली लीगल एक्टिविटीज पर और फ्यूचर में शाइन परिवार की ग्रोथ को लेकर के मैं काफ़ी व्यस्त था और इसके बहुत ढेर सारे पॉजिटिव संदेश और रिजल्ट्स हैं जो हमारे शाइन परिवार सभी कस्टमर्स और सभी एसोसिएट्स को समय रहते समय से मिलने शुरू हो जाएंगे। फिलहाल मैं शुरुआत करता हूं इस दो टके के दलाल से ही। मैं दलाल ही कहूंगा इसलिए क्योंकि इसकी निन्यानवे परसेंट इसकी जो पकड़ थी अपने कस्टमरों पर वो पूरी तरह खत्म हो चुकी है। ये ग्रुपों पे अब कहा जाए तो कमेंट्स के जरिए जुतियाया जाने लगा है, लतियाया जाने लगा है। इसका सबसे बेहतरीन उदाहरण आपके सामने है कि अपनी वीडियो शीडियो में बना करके पता नहीं क्या क्या फर्जी फर्जी ज्ञान कहां से ला करके डालता है, सिर्फ हमारे कस्टमर्स को बरगलाने के लिए, क्योंकि आप इसके कस्टमर थे, आप इसके लिए एक ऐसे वो थे जिसमें आपसे वसूल कर किसने पैसे अपनी उस स्थिति को इसे सवारी जो जीवन में छोड़िए कई जन्मों में न संवर पाता, जो SHINecity के जरिए उसके कस्टमर उसके एसोसिएट के द्वारा फेंके गए उन टुकड़ों पे पल किसने बना ली है। फिलहाल ये आपके सामने मैंने इसलिए शेयर किया कि कस्टमर अब जाग चुका है। आप देखिए किस प्रकार से 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19 के अंदर की गई वो रजिस्ट्रियां जो लेखपालों ने या जो रजिस्ट्रार ने, वकीलों ने, तहसीलों के माध्यम से जो रजिस्ट्रियां हुई, दाखिल खारिज हुए, उसके बारे में मैंने तो सुना नहीं इसकी वीडियो, क्योंकि इतना वक्त नहीं होता कि इसके उस पर दिमाग लगाया जाए। लेकिन कस्टमरों ने सुना और कस्टमर का खुद फीडबैक आ रहा है निकल करके सामने। इसके बारे में आप शब्दों का इस्तेमाल करते हुए मैं क्षमा चाहूंगा कि मैं ऐसे शब्दों का इस्तेमाल कदापि जीवन में नहीं करता हूं, लेकिन आपके बीच में इसलिए डालना पड़ रहा है मुझे क्योंकि आपकी आंखें खुले। आप देखिए कस्टमर किस तरह से अब जागरूक हो चुका है। और यहां दो कस्टमर है, एक कस्टमर वो जिन्होंने ये लिखा हुआ है कि फर्जी रजिस्ट्री हुई और वही कब्जा लेने गए। मतलब ऐसा कौन व्यक्ति होगा जो अपना पैसा भी देगा और पैसा देने के बाद वकील के साथ आएगा और आकर के तहसील में जाकर के रजिस्ट्री फर्जी कराएगा या करा लेगा तो उसको फर्जी कहेगा। ऐसा कोई दिमागी दिवालिया आदमी होगा जो कहेगा सारी चीजें प्रोसेस से हुई हैं। और इसके बाद ये दो कौड़ी का दलाल इस तरह की बातें कर रहा है, इस्तेमाल कर रहा है, जिस पर कस्टमर ने रिप्लाई दिया है कि अगर कमेंट्स खुला होता तो इसको जवाब दिया जाता। मैं शाइन परिवार सभी कस्टमर से कहना चाहूंगा कि ऐसे फालतू लोगों के चक्करों में मत पड़िए जो सिर्फ भौंकने वाला काम करते हैं, जैसे गली का कुत्ता होता नहीं है कि घर के बाहर आकर के भौंकता है, जैसे दरवाजा खुलता है तो भाग लेता है वो दुम दबाकर। वही इसकी औकात है अपने कमेंट्स बंद करके कि ये डाल रहा है मैसेज और उसके बाद कमेंट्स बंद रखा हुआ है कि कोई आकर किसी कमेंट से इससे सवाल ना कर ले, सवाल कर लेगा तो इसके पैतरे खुल जाएंगे। फिलहाल आप सभी लोगों के लिए आज शाम को फिर से मैं लाइव आ रहा हूं सात बजे।
कमेंट्स खुले हुए हैं, आप जाकर वहां पर अपने कमेंट्स डालें, अपनी जो सवालात हैं उनको करें। ये Rashid Naseem ऑफिशियल पेज सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ शाइन परिवार के लोगों के लिए है। उनसे निवेदन करूंगा कि अगर आपको कोई समस्या है, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, इसका जवाब आपको नहीं मिल पा रहा है, आप उन सारे सवालों को कमेंट्स में डालें और आप वहां जवाब प्राप्त करें। बाकी शाइन परिवार के सभी कस्टमर्स को एक सूचना और, यदि आप दुबई में रहते हैं, यूएई में कहीं पे भी रहते हैं, आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो आप आके मिले। मैं अब ये भी अभियान शुरू करने जा रहा हूं। कुछ कस्टमर्स ऐसे हैं जिनसे मेरी मुलाकात यहीं पर होनी है और आप लोगों को मैं अनुरोध करूंगा कि अगर आप यहीं दुबई में रहते हैं या यूएई में कहीं पे भी रहते हैं और आप मिलकर किसी सवाल जवाब जानना चाहते हैं तो व्यक्तिगत तौर से आकर के मुलाकात कर सकते हैं और मैं आपसे मिल करके आपको यहां पे भी उसका समाधान दे सकता हूं। धन्यवाद।